एक बात का जवाब दो लूटते हैं तो मेरा ये कहना है उसमें दुखी होने की कोई ज़रूत नहीं है क्यों कहूं आपको ऐसा सिर्फ आपको ही नहीं उन सभी को भी लगता है कि लोगों को बहुत लूटते हैं यार इसलिए टेंशन में ना रहो उलजन में ना रहो पर आनन्द में रहो पटल कहें भाईया सभी मौज में रहो आपको लगता है फ्रेंट का मकान ज्यादा अच्छा है तो मेरा ये कहना है उसमें जी जलाने की कोई जरूत नहीं क्यों कहूं आपको ऐसा सिर्फ आपको ही नहीं फ्रेंट को भी आपका सब देखके यहीं लगता है कि ललू लगी है इसलिए टेंशन में ना रहो उलजन में ना रहो पर आनन्द में रहो आनन्द में रहो पटल कहें भाईया सभी मौच में रहो आपको लगता है सभी लोग कुटे कमीने है आपको लगता है सभी लोग घोंचु और घधे है आपको लगता है सभी लोग लुचे लफंगे है आपको लगता है सभी लोग लुखे और कड़के है तो मेरा ये कहना है उसमें गुसा होने की कोई जरूरत नहीं है क्यों कहूं आपको ऐसा सिर्फ आपको ही नहीं लोगों को भी आपको देखके यहीं लगता है कि एक नंबर का फाल्तु है इसलिए टेंशन में ना रहो उलजन में ना रहो पर आनंद में रहो पटल कहे भईया सभी मौज में रहो आपको लगता है मंतरी नेता सारे जूपे हैं आपको लगता है सभी बाबु अकल के अंधे हैं आपको लगता है सरकारी नौकर कामचोर है आपको लगता है सरकारी जमाई दिश्वक्खोर है तो मेरा ये कहना है उसमें गुस्सा होने की कोई ज़रूत नहीं क्यों कहूं आपको ऐसा शिर्फ आपको ही नहीं उनके घरवालों को भी लगता है कि हमारे तो घर में ही बदमाश है इसलिए टेंचन में ना रहो, उलजन में ना रहो, पर आनन्द में रहो, आनन्द में रहो, पटिल कहें भैया सभी मौच में रहो आपको लगता है कि हस्बंड कुछ समझता नहीं तो मेरा ये कहना है उसमें उलजन की कोई जरूत नहीं क्यों कहूं आपको ऐसा सिर्फ आपको ही नहीं उनको भी आपके बारे में यहीं लगता है कि बाई में बुद्धी नहीं इसलिए पर आनंद में रहो, आनन्द में रहो, पटिल कहें भैया सभी मौच में रहो